अगर आपको लगता है कि दुनिया में डॉलर का रेट बहुत बढ़ चुका है तो रुकें ज़रा। क्यों? क्योंकि इस वक्त जो महंगी तरीन चीज़ है वो है डेटा। किसी ने क्या खूब कहा है कि डेटा इज़ न्यू ऑयल, यानी कि दुनिया का नया जो तेल है वो डेटा है। जैसे आपको पता है कि वेस्टर्न कंट्रीज या डिफरेंट अदर कंट्रीज जहाँ पे ऑयल होता था वहाँ से वो ऑयल ख़रीद लेते थे, इन अदर वर्ड्स वो ऑयल ले आते थे। ऑन द अदर साइड अब जहाँ पे डेटा होता है वहाँ पे वो ज़्यादा रुख करते हैं। अब डेटा क्यों ज़रूरी है? वो इस वजह से ज़रूरी है कि जब भी आपने कोई पॉलिसी बनानी होती है, जब भी आपने किसी लोगों के पैटर्न या रहने सहने के तरीकों को देखना होता है तो आप डेटा को देखते हैं। डेटा आपको मैजिकली फ्यूचर के बारे में प्रेडिक्ट कर देता है। On the other side data के थ्रू आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कौन सा मुल्क किस तरीके से कैसे चल रहा है, किस मुल्क की इकॉनमी किस साइड पे जा रही है, लोगों के सोचने की कुव्वत किस साइड पे डाइवर्ट हो रही है। इवन दो आपके सोशल मीडिया के डेटा से पता लगाया जा सकता है कि आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं। यही वजह है कि जब आपको एड्स आती हैं वो बहुत ही प्रिसाइज होके आती हैं। अब डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग जो है इस वक्त की न्यू टेक है। अगर आप डेटा के ऊपर काम कर रहे हैं तो आपको डेटा को विजुअलाइज कराना और डेटा से सेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। इसी वजह से आज से आने वाले दिनों के अंदर हम दो किस्म के कोर्सेज के ऊपर बात करेंगे। पहला है टैबल्यू का कोर्स और दूसरा है Power BI का कोर्स। अब ये दोनों Power BI और टैबल्यू क्या हैं, इनके बारे में हम देखते हैं, लेकिन उससे पहले जानने की हमें यह ज़रूरत है कि data visualization क्यों ज़रूरी है और data visualization क्यों की जाती है। Data visualization करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टूल्स जो हैं वो दरकार होते हैं। अगर आप उनमें से एक या दो भी मास्टर कर लें, those are enough. Data जब बहुत ज़्यादा होता है, बिलियंस या ट्रिलियंस की तादाद में भी होता है, तो आपने वो बिलियंस या ट्रिलियन पॉइंट्स को नहीं देखना होता, आप उसके ट्रेंड को देखते हैं और डिफरेंट चार्ट्स या प्लॉट्स की शक्ल में उसको प्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं। आप उसकी रिपोर्ट्स बनाते हैं या आप बताते हैं कि किस कंट्री में किस किस्म का कैसे डेटा जो है वो काम कर रहा है। इसकी एग्जाम्पल मैं पहले आपको देता हूँ, फिर हम आगे चलते हैं। मैं यहाँ पे स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। गूगल पे हम जाते हैं। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ से for example COVID nineteen cases around the globe. अब जैसे ये चीज़ आप लिखते हैं तो आपको पता होगा कि इमेजेस पे जाने के बाद आपके सामने ये कुछ प्लॉट्स आ जाते हैं। तो ये जो एक प्लॉट है, the virus that has enveloped enveloped the world, यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है कलर्स के थ्रू कि किस कंट्री में कितना कोविड नाइन्टीन के केसेस जो हैं वो पाए गए थे। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक ये भी एक मैप बनाया गया है, तो ये इसे ग्लोबल जीआईएस मैप भी बोला जाता है और मैप भी बोला जाता है।
CNBC के थ्रू भी इसको डेटा को विजुअलाइज करवाया गया है। Even though there are many other visualization techniques जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब मैपिंग यहाँ पे आ रही है, इसके अलावा ये बार्स भी हैं कि सबसे ज़्यादा बेल्जियम के अंदर है, फिर इसराइल के अंदर है, फिर चेक रिपब्लिक के अंदर है, Panama, Kuwait, United State, Peru, Chile, Argentina and Spain, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे गौर करें तो यहाँ पे डिफरेंट कंट्रीज जो हैं यहाँ पे बताए गए हैं based on the colours and based on the different graphs. ये जो ग्राफ्स हैं ये इन्हीं को हम data visualization बोलते हैं, यानी कि आप डेटा को किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और ये आपको एक आउटपुट देते हैं कि कौन सा कंट्री कितने तरीके से आगे मूव कर रहा है, ठीक हो गया। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि टॉप टूल्स जो हैं जिसके अंदर आप data visualization कर सकते हैं वो यहाँ पे एक ब्लॉक के अंदर दिए गए हैं। आप गूगल पे जाके भी अगर सर्च करें ना कि top tools to do data visualization, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से टूल्स आ जाएंगे, लाइक दिस वन, ठीक है। So there are many tools out there जो data visualization के लिए आप यूज कर सकते हैं and then you can make different kind of plots, ठीक है। अब जो मेजर टूल्स हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट टूल जो इस वक्त डेटा एनालिसिस और data visualization प्लस डेटा को एनालाइज करके उसको विजुअलाइज करके रिपोर्ट बनाने के लिए यूज होता है वो है Power BI. दूसरा टूल जो है वो है टैबलियो। ये दो ऐसे टूल्स हैं जो बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं। इनके अलावा अगर आप देखें तो गूगल पे जाके अगर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल लिखेंगे you can also do a lot of things, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला इस वक्त data visualization का टूल है कि जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज होने की भी ज़रूरत नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है इस पे अपना काम करके वक्त बचा के अपना जो है वो, अ, डेटा विजुअलाइज करवा सकते हैं टू डिफरेंट चार्ट्स। वो पाई चार्ट हो सकता है, वो बार चार्ट हो सकता है, it could be any kind of chart. फिर आपके पास एक और टूल है जिसका नाम है पाइथन, और पाइथन की डिफरेंट लाइब्रेरीज को आप यूज़ करके data visualization कर सकते हैं। लेकिन अगर हम ट्रेंड्स के ऊपर जाएं, मैं गूगल ट्रेंड्स यहाँ पे जाता हूँ, गूगल ट्रेंड्स की वेबसाइट पे जाने के बाद एक्सप्लोर पे क्लिक करता हूँ। एक्सप्लोर पे क्लिक करने के बाद इसको मैं वर्ल्ड वाइड कर देता हूँ। वर्ल्ड वाइड यहाँ से हम जब करते हैं और मैं यहाँ से कहता हूँ कि जनाब मुझे 2004 से प्रेजेंट डेटा बताओ, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ Power BI. Power BI की सर्च टर्म मैं डालता हूँ और आप देखेंगे कि यहाँ पे एनालिसिस होकर हमें पता चल जाएगा कि Power BI का use starting from 2004 until now बहुत ज़्यादा जो है वो ट्रेंड कर रहा है, यानी कि अभी तक Power BI अप्रैल 2024 तक बहुत हैवीली यूज़ हो रहा है। अब इसको अगर मैं कंपेयर करना चाहूँ टैबल्यू के साथ, क्योंकि वो भी हमारे पास एक सर्च टर्म है, तो ये रेड कलर आपको बताएगा कि टैबल्यू कितना यूज़ हो रहा है। एंड you can see कि टैबल्यू Power BI से कहीं ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला टूल है। ऑब्वियसली टैबल्यू और Power BI दोनों साथ साथ चलते हैं, लेकिन दोनों का डिपेंड करता है कि कौन सी कंपनी किस टूल को यूज़ कर रही है। अब तीसरा, अगर इसके अंदर मैं एक्सेल को लिखूं तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को अगर टर्म में डालूं तो ये तीसरा टूल माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला टूल है। सर्च टर्म ये हमें बताती है गूगल ट्रेंड के अंदर कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला हमारे पास टूल है।
But on the other side हमारे पास टैबल्यू एंड Power BI भी बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, ठीक है। अब आपने इन दोनों टूल्स को सीखना है, टैबल्यू को भी और Power BI को भी, और सीखने के लिए आपको कौन से तरीकाकार जो हैं वो देखने पड़ते हैं। टैबल्यू के लिए हमारी प्रॉपर एक प्लेलिस्ट हमने ऑलरेडी बना के प्रॉपर बिगिनर कोर्स जो है वो फ्री में अपलोड कर दिया अपने codanics के यूट्यूब चैनल के ऊपर। डिस्क्रिप्शन में भी आपके पास लिंक होगा और या राइट या लेफ्ट साइड के ऊपर आपको ऊपर आई बटन के अंदर भी प्रॉपर प्लेलिस्ट का जो है वो लिंक मैं दिखा दूंगा। अगर आप प्लेलिस्ट के बटन पे नहीं क्लिक करना चाहते तो मैं यहाँ पे जाके आपको स्क्रीन पे ही दिखा देता हूँ कि आपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखना है codanics। Codanics लिखने के बाद ये यूट्यूब चैनल आपके पास आ जाएगा। आपने हमारे यूट्यूब चैनल पे जाना है। ऑब्वियसली अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे दैट वुड बी ग्रेट। आपने प्लेलिस्ट के अंदर चले जाना है। प्लेलिस्ट में जाने के बाद यहाँ पे आपके सामने Tableau training in urdu and Hindi, ये प्रॉपर एक पूरी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है जिसको आप फ्री में यहाँ से टैबल्यू आप सीख सकते हैं। You don't need to pay even a single penny to learn from this course. तो ये टैबल्यू का कोर्स है। अब ये जो Power BI का कोर्स है आज हम स्टार्ट करने वाले हैं और ये पूरे का पूरा कोर्स आपको टोटली फ्री के अंदर अवेलेबल होने वाला है हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आपको भी पता है कि सब्सक्राइब का बटन अगर आप प्रेस कर देंगे हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर और इस वीडियो को लाइक कर देंगे, that will help us a lot. और अगर आप भी Power BI सीखना चाहते हैं और हमारे साथ आगे ग्रो करना चाहते हैं, then write down in the comment section कि Power BI और टैबल्यू में से आप किस टूल को मास्टर करना पसंद करेंगे। मेरा ये कहना है कि टैबल्यू और Power BI दोनों सीखे जाएं, क्योंकि किसी कंपनी के अंदर टैबल्यू ज़्यादा यूज़ होता है और किसी कंपनी के अंदर Power BI यूज़ होता है। क्या ख्याल है, लिखेंगे फिर कमेंट सेक्शन के अंदर। लेट्स सी आपका इंटरेस्ट क्या कहता है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Power BI क्यों ज़्यादा ज़रूरी है एज़ कंपेयर टू टैबल्यू, या टैबल्यू क्यों ज़रूरी होता है as compare to Power BI. See you in the next one. मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको Power BI सिखा रहा हूँ, इंशाल्लाह आप सीखेंगे।